हेलो फ्रेंड्स मैं श्वारी राजकर में तोता राम बजातिरी नगर दिली से और सभी को हाथ जोड कर राम राम तो गैस कैसे आख सब लोग आशकति हो सभी लोग अपने अपनी जंगा पर ठीक होंगे और सभी को दोस्तों कुछ मैं पिछले एक महीने से वीडियो अपनी श इसका आज मैं आपको कारण बताने के लिए जा रही हूँ तो काईज प्लीज मेरी सिच्वेशन को समझना और थोड़ा टाइम मुझे दीजिए मैं कोशिश करूंगी अपने आपको फिर से दुबारा से लोगों को रिप्लाइ करने का एक्चुली मेरे जो फैमिली में है ए होती दुब घटना हो गई है जिसकी वज़े से हम अभी अपने आपको सही नहीं कर पा रहे हैं मेरा एक भाई था और वो अभी इस दुनिया में नहीं है और यह चबिस नवंबर की बात है चबिस नवंबर को उनका देहान तो गया तो अभी उनको एक महीना भी चबिस दिस संबर को एक महीना हुआ है और इसी सब चीजों में मैं बिल्कुल वीडियो नहीं अपलोड कर पा रही थी और सिच्वेशन यह है कि घर के हाला ठीक नहीं हो गए हाला ठीक नहीं हो पा रहे थे उसके बाद हमारे घर में एक और मिस हैपनिंग हो गई मेरी सिस्टर के ससुर पंदरा दिन के बाद और बस उसी चक्कर में घर में जो एक माहौल हो बहुत ही दुख्द बना हुआ है और हमारे उपर समझलो एक यह पहाड की तरह है तो मैं माफी चाहूंगी कि मैं आप लोग कुछ लोग यूट्यूब पर मैसिज कर रहे हैं कि रिप्लाइं नहीं करते तो मेरी सिच्वेशन को या मेरी प्रोब्लम को आप समझेगा और मैं आप से विंती करती हूं कि मैं नेक्स्ट येर एक तारीक के बाद से कोशिश करूंगी कि मैं वीडियो जरूर अपलोड करूं अपने शोप की लेकिन अभी फ्लाल थोड़ा हमें टाइम दीजिए मेरे गरवालों के साथ में मुझे अभी उनको और अपने आपको इस लाइक बनाना है अभी थोड़ा एक जिस दोर से हम गुजर रहे हैं जिस सिच्वेशन से गुजर रहे हम वो शायद हम पैसे बता कर बोल कर नहीं बता पाएंगे ठीक है उसी बीच इन सब चीजों के बीच मे मेरी बेटी जो है वो काफी बीमार हो गई है वह भी अभी यहां पर हॉस्पिटल में एडमिट है घृण के अगरे इसी पीच इतनी सारी चीजें होने के होने से घर के हालाथ थोड़े से परेशानी बरहे होने से बच्चों पर ध्यान नहीं दिया गया तो बच्चे बीमार हो गए अभी देखे इसको मैं अपनी बेटी को हॉस्पिटल में लेके बाठी हुई हूँ और इनको इसको इंफेक्शन हो गया है तो यहीं सब कारण है गाइस कि मैं ना तो वीडियो अपलोड कर पा रहे हूं और ना ही मैं आपको किसी का वाटसप पे यूट्यूब पे मेरे हाला अभी उसमें नहीं है कि मैं किसी को भी पहले की तरह जल्दी जल्दी जवाब दे सकूं या जल्दी जल्दी वोपर तुखों लेकिन मेरी कुछ वीडियो पहले की बनी हुई रख़ि हूई है जब ब्रधर जो है वो एक्सपायर नहीं हुए थे दो 3 दिन पहले की वो भी मैंने upload नहीं करी video और मैं अब वीडियो upload करूँगी लेकिन थोड़ा सा मेरे को और 4-5 जीन का time दीजे मैं next year से वीडियो upload करना start करूँगी और दुबारा से कोशिश करूँगी अपने customers के साथ में connect करने की और फिलहाल तो अभी भाई का जाना बहुत ही एक दुख्ध समय है हमारे घर के लिए, हमारे परिवार के लिए और बस मैं इतना ही कहना चाहूंगी कि आप मुझे थोड़ा टाइम दीजिए और मैं कोशिश करूंगी जल्दी वीडियो अप्लोड करने की प्लीज और एक और मैं मैसिज करना चाहूंगी कि कोई गलत कमेंट ना कीजिए मेरी हाथ जोड़के आपसे रिक्वेस्ट है कि कुछ लोग बड़े ही वाईयात से कमेंट करते हैं वीडियो पर तो वो प्लीज ना करें प्लीज उस तरह के कमेंट ना करें वागी जो लोग सब्सक्राइब कर रहे हैं चैनल जो लोगों को मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं उनको लोग उनके लिए मैं बहुत बहुत शुक्र गुजार हूँ और मैं आपको अब आप सब लोग इतना मेरे को जानते हैं मेरे इतने सारे सब्सक्राइबर है तो मैं बताना चाहूँगी कि मेरा एक ही भाई था और जो अब इस दुनिया में नहीं है और सिर्फ वो इसी कारण हम जो है न अभी उस दुख समय से निकल नहीं पा रहे हैं जल्दी ही मैं पुरानी जो मेरी वीडियो हैं जो मैंने तीन-चार पुरानी बना के रखी थी तो वो मैं अप्लोड करूँगी और उसके बाद मैं अपनी नहीं वीडियो बनाऊंगी तब मै अप्लोड करूँगी ओके थैंक्यू सो मच बाइबाई और यही आज का जो वीडियो बनाना का मेरा मकसद था वो यही था कि सब लोगों को पता चलना चाहिए कि मैं एक महीने से वीडियो क्यों नहीं बना रही हूं